नमस्कार एवरीवन, आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर हम बात करेंगे UPSSSC VDO REEXAM को लेकर कि यहाँ पर पिछली बार इसका क्या कट ऑफ गया था, इस बार आपको कितने क्वेश्चंस को यहाँ पर बिल्कुल सही करना अनिवार्य होगा और सफलता के लिए आपको किन किन बातों का ध्यान में रखना है। और 2022 आपका जो पेपर ये होगा नवंबर दिसंबर में, वहाँ पर इसका जो EXPECTED CUT OFF है वो कितना रह सकता है, इन सभी बातों पर हम लोग चर्चा यहाँ पर करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं इसका जो पूरा एग्जाम का पैटर्न है कि क्या-क्या यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। एक बार मैं आपको वो जल्दी से बता देता हूँ। तो यहाँ पर आपका ये ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर होना है। क्वेश्चन आपका जो है 150 रहेगा, नंबर 300 रहेंगे और 2 घंटे का समय रहेगा और 0.5 आपका क्या रहेगा, नेगेटिव मार्किंग, यानी कि समय आपको यहाँ पर कम रहेगा आपके लिए, क्योंकि रीजनिंग 50 क्वेश्चन आना है और उसको हल करने के लिए आपको एक अच्छा खासा समय चाहिए। तो प्रैक्टिस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके इस पेपर के लिए। हिंदी में आपके 50 क्वेश्चन रहेंगे 100 अंक के, रीजनिंग के 50 क्वेश्चन 100 अंक आपका रहेगा और जीएस में 50 क्वेश्चन 100 अंक, यानी कि यहाँ पर आपको टाइम को मैनेज करना एक बड़ी चुनौती आपके लिए होगा, क्योंकि ये जो 50 क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है रीजनिंग, इसमें आपका काफ़ी समय जाएगा। और यहाँ पर आपको एक बात को ध्यान में रखना है कि आपको बहुत तेज़ी से अपना हिंदी और जीएस को करना होगा, जिससे कि इस टॉपिक के लिए आपका जो रीजनिंग है समय आपके पास पर्याप्त रहे इसके लिए, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना है। अब देखिए यहाँ पर इसका जो पूरा पाठ्यक्रम है वो आपका ऑफिशियल ऐसे दिया गया, यानी कि कुछ भी डिटेल में नहीं यहाँ पर दिया गया है, लेकिन जो आपका प्रीवियस पेपर हुआ है उसी के आधार पर आपको पूरा हिंदी में सब कुछ करना है, कुछ छोड़ना नहीं है। सारा जीएस आपको करना है, सारा आपका करना है आपको रीजनिंग, तो यहाँ पर आपको कुछ छोड़ना नहीं, प्रीवियस पेपर के अनुसार आपको सारा कुछ करना है यहाँ पर, ठीक है। और लगातार मैं क्लासें आपको करा रहा हूँ, आप उनको फॉलो करते रहिए, तो यहाँ पर आप अपने पेपर में काफ़ी एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे। अब देखो यहाँ पर आप कैसे एक अच्छा स्कोर ला सकते हैं और कैसे आप अपना सिलेक्शन ले सकते हैं, कुछ बातें यहाँ पर हमने मेंशन किया है, उनको एक बार मैं आपको बताना चाहता हूँ, फिर हम बढ़ेंगे यहाँ पर कट ऑफ को लेकर, ठीक है। तो मेक अ सेल्फ नोट्स, यानी कि आप खुद के नोट्स बनाइए अच्छे से, ठीक है, चाहे वो आपका हिंदी का हो चाहे आपका वो जीएस का हो, पॉइंट टू पॉइंट कि, कि क्या क्या बातें आपको नहीं आती और क्या क्या आपको आपने सीखा है उसको आपको लिखना है। Make a proper time table आप बनाइए कि कब क्या क्या आपको पढ़ाई करनी है, ठीक है। और इसके अलावा एक बढ़िया सा गाइडेंस, गाइडेंस आपको कोई देने वाला टीचर होना चाहिए, जैसे कि आप किसी को भी फॉलो कर सकते हैं जो भी आपको अच्छा लगे। प्रैक्टिस मॉक टेस्ट आप यहाँ आपको, आपको धड़ल्ले से करना, मतलब अधिक से अधिक आपको अपना मॉक टेस्ट और प्रैक्टिस लगाना है। टाइम का मैनेजमेंट आपको सीखना है, क्योंकि यहाँ पर 50 क्वेश्चन रीजनिंग का होगा जो आपके लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है, ठीक है। तो टाइम का मैनेजमेंट बहुत बड़ा यहाँ पर खेला करेगा, ठीक है। प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को आपको पूरा जितना भी UPSSSC ने आज तक क्वेश्चंस पूछे हैं प्रीवियस ईयर के, वो सारे आपको कर डालने हैं, ठीक है। डेली आपको अपना करना है रिवीजन, जैसे कि करंट अफेयर हो गया, उसको डेली करना है। क्लासें मैं आपको लगातार दे रहा हूँ, हमने अभी तक पाँच क्लासें आपको करंट अफेयर की दे दी हैं और लगातार मैं आपको देता रहूँगा, ठीक है। इसके अलावा आपको यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है ऑनलाइन नहीं रहना है, निगेटिव मार्किंग को आपको ध्यान में रखना है। ऑनलाइन आप पढ़ाई करिए, फिर ऑफलाइन अच्छे से जो है उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट करिए और ऑफलाइन भी आपको पढ़ाई करना है, अपनी प्रैक्टिस जम के करनी है, ठीक है। ये बातें आपको ध्यान में रखना है जो आपको सिलेक्शन दिलाएंगी, ठीक है। अब यहाँ पर मैं एक बात और आपको बता दूं कि PREVIOUS CUT OFF क्या गया था। अच्छा, एक चीज़ और मैं बता दूं, जब आपका अठारह में पेपर होना, पेपर होना था उस टाइम पर हमने आपको कट ऑफ बताया था। मेरा कट ऑफ था एक सौ पाँच से एक सौ दस क्वेश्चन और आपका जो कट ऑफ है वो एक सौ पाँच क्वेश्चन के आसपास गया था। यानी कि हमने जो आपको प्रीवियस बार, पिछली बार जो हमने आपको कट ऑफ बताई थी वही कट ऑफ आपको यहाँ पर देखने को मिला था वीडियो के पेपर में। इस बार अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ जो ऑफिशियल कट ऑफ गया था पिछली बार, तो यहाँ पर यूआर का दो सौ ग्यारह नंबर आपका था, यानी कि वही एक मान के चले एक सौ पाँच क्वेश्चन अगर सही हो गया और दो से मल्टीप्लाई करोगे तो आपका ये एक सौ, तो ये आपका जो है दो सौ दस आ जाता है, मतलब वही दो सौ ग्यारह यहाँ पर आपका गया था, ठीक है। तो एक सौ छः क्वेश्चन आप मान, मान लीजिए। इसके अलावा आपका यहाँ पर जो दिया गया अनुसूचित जाति का एक सौ पिचासी, जनजाति का एक सौ अड़सठ और अन्य पिछड़ा का दो सौ पाँच, और इसी तरीके से आपका जो छियालीस आरक्षण है उनके यहाँ पर कट ऑफ यहाँ पर दिए गए हैं। तो कुल मिला के जैसा मैंने पिछली बार कट ऑफ जो है एक्सपेक्ट किया था सेम वैसा ही कट ऑफ आपको देखने को यहाँ पर मिला था, ठीक है। अब इस बार आपका इसका कट ऑफ कितना जा सकता है, थोड़ा सा उस पर अभी हम लोग बात कर लेते हैं। देखो यहाँ पर कुछ बातें आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। पहला तो ये है कि जैसे कि यहाँ पर आपका ये हिंदी का टॉपिक है, ये आपका हिंदी का टॉपिक है, ठीक है। पचास आपके यहाँ पर क्या है क्वेश्चन है, तो आपका नंबर है। तो हिंदी में आपको कम से कम, अगर आपका हिंदी बहुत बढ़िया है, हिंदी में आप बहुत अच्छे हैं, तो आपको पैंतालीस प्रश्न यहाँ पर हर हालत में इसमें आपको एकदम सही सही करना है, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तब, ठीक है। हिंदी अगर आपका सामान्य है तो आपको चालीस अंक यहाँ पर करने होंगे हिंदी में। अगर आपकी हिंदी बहुत बेहतरीन है तो आपको फोर्टी फाइव प्लस आपको हिंदी अपना लेकर जाना है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे आपका जो ये सामान्य बुद्धि परीक्षण है, यानी कि आपका जो ये रीजनिंग वाला टॉपिक है, ये टॉपिक किसी के लिए काफ़ी मतलब कठिन भी हो सकता है, किसी के लिए ये आसान हो सकता है। ये टोटली आपके प्रैक्टिस पर है, जितना अच्छा प्रैक्टिस करोगे इसमें आप उतना बेहतरीन पेपर में करके आओगे। तो यहाँ पर आप कम से कम, कम से कम अगर आपका रीजनिंग बहुत अच्छा है तो चालीस प्लस हर कीमत पर आपको करना है, ठीक है। हर कीमत पर चालीस प्लस आपको करना है। अगर आपका सामान्य सा रीजनिंग आपकी बहुत अच्छी नहीं है या आप टाइम को मैनेज उतना अच्छा नहीं कर पा रहे हैं, तब भी आपको यहाँ पर थर्टी फाइव यानी कि पैंतीस प्रश्न तो आपको हर कीमत पर सही करना ही पड़ेगा, ठीक है। अगर यहाँ पर आप पैंतीस करेंगे तो फिर आपको जीएस में यहाँ पर बढ़ाना होगा। जीएस की हम लोग बात करेंगे, जीएस में आपका पिछली बार दस क्वेश्चन आपका करंट अफेयर का पूछा गया था, जो जीएस आपका ठीक ठाक है, कि नॉर्मल जीएस था, जीएस आपका कठिन नहीं था, सिंपल जो बेसिक वाला जीएस होता है वही आपका पिछली बार पेपर में पूछा गया था, ठीक है।
तो जीएस में पैंतीस प्लस आपको यहाँ पर करना है, ठीक है। और अगर यहाँ पर आप पैंतीस करेंगे तो फिर जीएस में आपको यहाँ पर चालीस करना होगा, ठीक है, तभी आप जो है सिलेक्शन के रेंज में आ पाएंगे। अब इसका जोड़ लेते हैं तो पाँच पाँच दस हो गया, चार चार आठ तीन ग्यारह एक बारह, एक सौ बीस हो गया, यानी कि एक सौ बीस प्रश्न यहाँ पर आपके ये हो गए हैं, ठीक है। इधर अगर जोड़ोगे तो ये पाँच हो जाएगा और ये चार चार आठ तीन ग्यारह यानी एक सौ पंद्रह हो गया, एक सौ पंद्रह और एक सौ बीस, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पर आपको ये देखने को मिलेगा कि आपका क्वेश्चन कितना आपको यहाँ पर करना है। तो एक जो पूरा पूरा यहाँ पर जो एक मोटा मोटा आइडिया है कि आपको एक सौ दस क्वेश्चन से लेकर एक सौ बीस प्रश्न इनके बीच में हर हालत में अपने आप को रखना है, ठीक है। पेपर अगर आपका जो है जैसा पिछली बार आया था अठारह में, अगर वैसा पेपर आता है तो आपको अपना जो स्कोर है, अपना जो क्वेश्चन है एक सौ दस से एक सौ बीस क्वेश्चन, इसके बीच में आपको हर हालत में रहना है, ठीक है, तभी आपका सिलेक्शन हो पाएगा। क्योंकि आप देख रहे देख रहे हैं कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगर आप सौ प्रश्न करते हैं लेखपाल में, ठीक है, तो वहाँ पर बयासी से पिचासी कट ऑफ जाने की उम्मीद लोगों ने बता रखा है कि बयासी से पिचासी जा, जा सकता है, कोई बोला कि पिचहत्तर प्लस जा सकता है, ठीक है। तो कंपटीशन काफ़ी है, कंपटीशन में कोई कमी नहीं है, कंपटीशन आपका इतना ज़्यादा है ना, वो आपको बहुत अच्छे से पता है। तो इसीलिए अगर आपको सिलेक्शन पाना है तो हर हालत में आपको एक सौ दस से एक सौ बीस क्वेश्चन सही ही सही करना होगा। एक सौ पचास आपका टोटल प्रश्न है, उसमें से एक सौ दस से एक सौ बीस आपको सही कर, करना होगा, क्योंकि प्रीवियस अभी आपने देखा कि अठारह में कैसा पेपर आया था और तब कट ऑफ आपका जो है एक से एक से एक सौ छः क्वेश्चन गया था, यानी कि एक सौ पाँच से एक सौ दस के बीच में था, यानी कि एक सौ छः क्वेश्चन दो सौ ग्यारह अंक आपका गया था, ठीक है। तो अगर इस बार रीजनिंग का जो टॉपिक है, इस बार का आपका जो रीजनिंग है अगर वो थोड़ा आसान आ जाता है, थोड़ा सा इजी आ जाता है पिछली बार की अपेक्षा, अगर इस बार का जो रीजनिंग अगर वो आसान आता है तो फिर आपको एक सौ दस से एक सौ बीस क्वेश्चन के बीच में हर हालत में आपका होना ही चाहिए, तभी आपका यहाँ पर जो है सिलेक्शन हो पाएगा, ठीक है। तो अगर हम फिर कट ऑफ की बात करें कि आपका कट ऑफ यहाँ पर कितना रह सकता है इस बार, ठीक है, तो इस बार भी आपका कट ऑफ जो है आपको एक सौ दस प्लस प्रश्नों को सही करना है। अपने सिलेक्शन के लिए आपको एक सौ दस प्लस प्रश्नों को बिल्कुल एकदम एक्यूरेट करके रखना है, तो आपका सिलेक्शन बहुत आसानी से हो जाएगा, ठीक है। और उसके लिए ज़्यादा कुछ आपको करना नहीं है, ठीक है, उसके लिए बहुत ज़्यादा कुछ आपको नहीं करना है। आप कैसे यहाँ पर कर सकते हैं, मैं थोड़ा सा एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि आप कहाँ कहाँ पर फोकस कर सकते हैं, ठीक है। अगर देखिए मैं यहाँ पर आपको समझा देता हूँ, अगर आपका हिंदी बहुत अच्छा है तो हिंदी में आप 45 प्लस अपना अंक आपको हर हालत में, मतलब क्वेश्चन आपको हर हालत में सही करना है, ठीक है। अगर आपका रीजनिंग बहुत अच्छा नहीं है तो यहाँ पर आप पैंतीस भी कर लोगे तब भी आपका काम चल जाएगा। फिर अगर आपका जो जीएस का टॉपिक है यहाँ पर, तो थोड़ा सा आपको यहाँ पर करना पड़ेगा मेहनत, तो यहाँ पर अगर आप चालीस भी कर लेते हो तब भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए पाँच पाँच दस हो गया और चार चार आठ तीन ग्यारह एक बार एक सौ बीस आप पहुँच जा रहे हैं, ठीक है। अब इसमें अगर आप जीएस में पाँच कम भी कर लोगे तब भी आपका एक सौ पंद्रह हो जाएगा।
ठीक है। या आपका जीएस में 40 है, आपका हिंदी में 5 का, हिंदी में आपने 40 किया और रीजनिंग में आपने 35 किया और और जीएस में आपने 40 कर लिया, ठीक है, तब भी 5 हो गया ये, और चार चार आठ तीन ग्यारह यानी 115 क्वेश्चन आपका फिर भी सही हो गया, ठीक है। तो आपको सोच लेना है कि कौन सा टॉपिक या कौन सा आपका सब्जेक्ट काफ़ी स्ट्रांग है। जो सब्जेक्ट आपका काफ़ी बढ़िया है उसमें आपको ये ट्राई करना है कि आपको वहाँ पर अधिक से अधिक अंक लाने, अधिक से अधिक क्वेश्चन आपको सही करना है, ठीक है। और जो आपका कमज़ोर है अगर उसमें थोड़ा अगर, अगर पाँच छः क्वेश्चन कम भी सही होगा तब भी तुम्हारा वो कवर हो जाएगा, ठीक है। अगर किसी का यहाँ पर जो ये टॉपिक है रीजनिंग, ये बहुत शानदार है, तो वो इसमें जो है 40 प्लस या 45 प्लस कर सकता है। अगर ये टॉपिक अच्छा है, किसी का रीजनिंग बहुत बेहतरीन है, तो 40 या 45 प्लस आराम से कर सकता है। तो बाकियों में अगर वो थोड़ा सा कम करेगा तब भी उसका काम यहाँ पर चल जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के आपको मोटा मोटा एक आइडिया दिमाग में रखना है कि आपको कितने प्रश्नों को सही करना है हर हालत में, यानी कि 110 से लेकर 120 प्रश्नों के बीच में आपको हर हालत में रहना होगा अपने सिलेक्शन के लिए, फाइनल कट ऑफ निकालने के लिए। डीवी के बाद आपका जो फाइनल कट ऑफ आएगा उसमें अपना नाम लाने के लिए कम से कम आपको 110 से 120 क्वेश्चन को सही करना होगा, अगर पेपर पिछली बार के तरीके आता है तो, ठीक है। अगर रीजनिंग थोड़ा आसान आ, अगर आ जाता है तब भी आपको जो है 110 से 120 के बीच में हर हालत में होना होगा, तभी आपका सिलेक्शन यहाँ पर हो पाएगा, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है, ठीक है। कंपटीशन कोई कम नहीं है, कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है और सभी लोग अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, सभी लोग लगे हुए हैं। तो एक आप अपने दिमाग में एक आइडिया बना के चलिए कि आपको कितना प्रश्न हर कीमत पे सही करना है, उसको एनालाइज करते रहिए, डेली अपना मॉक टेस्ट दीजिए, वहाँ पर देखिए कि आप कितना कर पा रहे हैं, ठीक है। और ये देखिए कि आपके कितने अंक आ रहे हैं वहाँ पर, तभी आप पेपर में अच्छा कर पाओगे अगर आप पहले से सोच के चलोगे, ठीक है। आप ये मत सोचिए कि कट ऑफ इसका जो है कुछ भी जा सकता है, 100 जा सकता है, 90 जा सकता है, ऐसा 90 या 100 वगैरह कट ऑफ जो है यहाँ पर नहीं जाएगा। कट ऑफ इसका एक, एक ठीक ठाक जाएगा, क्योंकि सभी लोग पढ़ने वाले, सभी लगातार पढ़ रहे हैं, सभी लोग मेहनत कर रहे हैं, तो कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है। तो आपको अपने दिमाग में ये रख के चलना है कि आपको कम से कम इतना तो लेकर अपने आप को जाना ही है, सही सही क्वेश्चन। बाकी आपके पेपर पर करेगा निर्भर कि आपका पेपर कैसा है, उस पर करेगा निर्भर कि आप वहाँ पर कितना कर पाते हैं, ठीक है। लेकिन पहले से भी आपको अपने दिमाग को प्रिपेयर करके रखना होगा कि आपको कितना स्कोर यहाँ पर करना है और कितने प्रश्न आप सही कर सकते हैं। और ये तभी आपको पता चलेगा जब आप मॉक टेस्ट करोगे, लगातार मॉक टेस्ट लगाओगे तो आपके दिमाग में पूरा आइडिया रहेगा कि आपसे कितना हो पा रहा है, आप कितना कर पा रहे हो, आप दूसरों से कितना पीछे हो, आप दूसरों से कितना आगे हो, आपका रैंक क्या आ रहा है। मॉक टेस्ट में अगर दस हज़ार बच्चे पेपर देते तो आपका नंबर क्या है, आपका रैंक क्या है, तो वहाँ से आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। तब आपको एक बहुत अच्छा आइडिया मिलेगा कि आपको एक्चुअल में कितने क्वेश्चंस अगर आपके सही हो जाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। बहरहाल यहाँ पर इन 110 से 120 के बीच में प्रश्नों को सही करने का कोशिश करिए, यहाँ तक पहुँचिए, तभी आपका सिलेक्शन आसानी से हो पाएगा, क्योंकि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। बाकी अपनी राय आप लोग दे सकते हैं कि आपको क्या लगता है कि इसका कट ऑफ कितना जा सकता है। पिछली बार मैंने आपको कट ऑफ बताया था इसका 105 क्वेश्चन से 110 क्वेश्चन, ठीक है, तो 106 क्वेश्चन आपका कट ऑफ गया था, यानी कि 106 क्वेश्चन यानी कि 211 अंक आपका कट ऑफ गया था पिछली बार, ठीक है। तो फिर मैं आपको बता रहा हूँ, आपको इस तरीके से यहाँ पर चीज़ों को दिमाग में रख के अपनी तरह करना है, इन चीज़ों को आपको फॉलो करना है। और लगातार मैं आपको यहाँ पर मॉक टेस्ट करा रहा हूँ, उनको करते रहिए। हिंदी के लिए आप ये यहाँ पर बुक्स ले लीजिए, ये किताबें बहुत अच्छी हैं, ठीक है, आपको बहुत हेल्प करेंगी, ठीक है। जीएस के लिए यहाँ पर आप ये आप एनसीईआरटी सा संग्रह ले सकते हैं जीएस के लिए, क्योंकि जीएस यहाँ पर बेसिक वाला ही आएगा, बहुत कठिन नहीं आएगा, इनको ले सकते हैं, ठीक है। और रीजनिंग के लिए आप ये बुक ले सकते हैं, अच्छी बुक आती है, इसमें काफ़ी सारा आपका चीज़ें दी गई, यानी कि इसमें पूरा टोटल सौ परसेंट आपका रीजनिंग पूरा कवर किया गया है, ठीक है। जो आपके वीडियो पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारा इसमें कवर है, तो इसको आप यहाँ पर ले सकते हैं, ये बुक्स आपकी हैं, इनको यहाँ पर आप ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। कोई डाउट हो, कुछ पूछना है या कोई आपकी राय है तो आप दीजिएगा। Take care, thank you.